नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं 11th ऑफ जून 2024 के बारे में। 11 जून 2024 का ये दिन आप सभी के लिए क्या कुछ लेकर के आ रहा है, कौन-कौन सी वैदिक Remedies आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रहेंगी, क्या रहेगा आज का एंजल नंबर और आज का अफर्मेशन, कैसे आप आज के इस दिन को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले बात कर लेते हैं बर्थडेज के बारे में। आज के दिन में अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साल रहेगा। आने वाले साल में आप सभी को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी और साथ ही साथ अपने आप को इमोशनली स्ट्रांग बना करके चलना पड़ेगा। किसी परिवार के किसी सदस्य की वजह से आप सभी को कोई परेशानी हो सकती है, इस तरह के योग दिखाई देते हैं। साथ ही साथ आप किसी न किसी चीज़ को लेकर के थोड़े से चिंतित रहेंगे और किसी न किसी चीज़ की वजह से थोड़ा सा नुकसान हो सकता है, तो इस तरह के भी योग दिखाई देते हैं। थोड़ा सा संभल के चलिएगा ताकि आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी ना हो। बात करते थे कौन सी राशि, नंबर और अल्फाबेट के लिए आज का ये दिन बहुत ही ज़्यादा शानदार रहेगा। राशि में यहाँ पर बात करें तो वृषभ राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि और मकर राशि के लिए समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। नंबर्स में बात करें तो नंबर 1, नंबर 2, नंबर 5 और नंबर 9 के लिए समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अल्फाबेट्स में देखा जाए तो अल्फाबेट्स में B, C, I, K, N, P, S, V और Z आप सभी को अच्छे रिजल्ट यहां पर जरूर देखने को मिलेंगे। अब बात कर लेते हैं यहां पर आज के दिन में कौन सा एंजल नंबर और कौन सा अफर्मेशन आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। आज का एंजल नंबर आपके मन को शांत रखेगा, आपके फाइनेंस को बैलेंस रखेगा और अगर आप किसी भी चीज को लेकर के काफी ज्यादा कंफ्यूज हैं तो उस कंफ्यूजन से आपको बाहर निकालने में मदद करता हुआ नजर आएगा। नोट कर लीजिएगा प्लीज आज का एंजल नंबर 94166, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव नंबर है और आज के दिन में ये नंबर डेफिनेटली आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देता हुआ नजर आएगा। आप सभी को क्या करना है, आज व्हाइट कलर के पेपर के ऊपर रेड कलर से इस नंबर को ज़रूर लिख दीजिएगा और जब भी इस नंबर को लिखें इसे कम से कम 3 बार रिकॉल ज़रूर करिएगा, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन सा अफर्मेशन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास है। नोट कर लीजिएगा प्लीज आज का affirmation, I am in control of my financial wellness.
I am in control of my financial wellness. Definitely मैं पूरी पूरी उम्मीद करता हूं कि जब आप इस अफर्मेशन को रिकॉल करेंगे तो आप सभी अपने फाइनेंस को बेहतर मानेंगे और आप सभी का फाइनेंशियल डिस्टर्बेंस जो है वो मेंटेन होता हुआ नजर आएगा। एक अच्छे लेवल पे आप अपने फाइनेंस को मैनेज करते हुए नजर आएंगे। इस तरह के योग दिखाई देते हैं। सो ओवरऑल दिन जो है वो फाइनेंस को बेहतर बनाने का, अपनी एनर्जी को अच्छे समय पर अच्छी जगह पर लगाने का और हर एक काम को पूरा करने का दिन है। आज के दिन में कुछ बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ें आप सभी को बहुत ज़्यादा ध्यान रखनी है। नोट कर लीजिएगा प्लीज़ क्या-क्या वो चीज़ें हैं। पहली चीज़, आज कोई भी कांच का बर्तन आपके हाथ से गिरना नहीं चाहिए, टूटना नहीं चाहिए। आज के दिन में जिस तरह की इक्वेशंस दिखाई देती हैं, ग्लास का ब्रेक होना आपको नुकसान दे सकता है। खासकर अगर हम बात करें तो समय आप नोट कर लीजिएगा, तीन बजे से लेकर के छह बजे तक के बीच में दोपहर में अगर कोई ग्लास ब्रेक होता है तो समझ लीजिए कि कोई नुकसान हो सकता है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, आज के दिन में आप सभी को गाड़ी चलाते समय पूरी तरह से सावधानी रखनी है। किसी भी तरह का बहुत ज्यादा एडवेंचरस ड्राइव करने से अपने आप को बचाना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तीसरी महत्वपूर्ण चीज, आज के दिन में आप सभी पांव में कोई चोट ना लगे, इस बात से भी थोड़ा सा सचेत रहिएगा। लोअर बॉडी पार्ट और पांव के नीचे का एंकल का हिस्सा जो है वो आपको परेशान कर सकता है, तो थोड़ा सा आपको सीढ़ियां उतरते चढ़ते समय सावधानी रखनी है ताकि कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको ना देखने को मिले। इसके अलावा आज के दिन में आप सभी अगर कहीं ट्रैवल करना चाहते हैं, कहीं लंबी दूरी की यात्राओं पर जाना चाहते हैं, आप आराम से जा सकते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी। बाहर अगर आप किसी व्यक्ति से कोई मुलाकात करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आज का दिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, कोई परेशानी नहीं होगी। और आज के दिन में आप सभी कोई बुक लिखना शुरू करना चाहते हैं या किसी थीसिस पर काम करना चाहते हैं, किसी थॉट पर कोई काम करना चाहते हैं, तो वो भी आज आप कर सकते हैं। ये भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो आज के दिन में कुछ बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ें हैं और कुछ चीज़ें हैं जहां पर आपको थोड़ा सा संभल कर चलना है। गोल्डन विश टाइम की यहाँ पर बात करें तो आज के दिन का जो महत्वपूर्ण समय रहेगा ये सुबह 11 बजे से लेकर के 12 बजे तक का समय रहेगा, जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण समय रहेगा। इस समय में आप अपने काम को लेकर के कुछ सोचें, अपने फाइनेंस को लेकर के कुछ सोचें, तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। कलर कॉम्बिनेशन की बात करें तो आज के दिन में ब्लू कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं, लाइट और डार्क ब्लू आपके लिए अच्छा रहेगा। पर्पल कलर का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, ये भी आपके लिए अच्छा रहेगा। और आज के दिन में कोशिश ये करें कि बहुत ज़्यादा लाइट कलर का आप, लाइट मतलब कि वाइट कलर को थोड़ा सा अवॉइड करके चलें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। वैदिक उपाय में आपको क्या करने हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास रहेंगे। आज के दिन में दो महत्वपूर्ण चीज़ें तो ज़रूर करनी है। अगर पाँव में कोई दर्द है, एंकल में कोई पेन है या किसी भी तरह से कोई परेशानी है, थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल लीजिएगा, सरसों का तेल, उसमें लौंग डालिएगा, उसे गर्म करिएगा और उसके बाद उस तेल से अपने पाँव के नीचे के हिस्से के ऊपर मालिश कर दीजिएगा। ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, दर्द आपका कम होगा, परेशानी आपकी दूर होते हुए नजर आएगी।
आज के दिन में अगर घर के आसपास कहीं पर भी पीपल का पेड़ है तो उसमें आप कच्चा दूध ज़रूर चढ़ा दीजिएगा, रॉ मिल्क पीपल के पेड़ पर चढ़ा दीजिएगा और साथ ही साथ तीन परिक्रमा वहां पर कर लीजिएगा, तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। फाइनेंशियल अनस्टेबिलिटी आपकी दूर होते हुए नजर आएगी। आज के दिन में किसी विशेष कार्य से जब भी बाहर जाएं, कोशिश ये करें कि आप घर से बिना बोले निकलें। घर से दहलीज को जब आप पार करते हैं तो आप बिना बोले घर से बाहर जाएं और पलट के घर की तरफ वापस ना आएं, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। तो सारे सामान पहले ही याद से लेकर के निकलें ताकि आपका काम खराब ना हो। आज के दिन में आप सभी को एक और विशेष उपाय बता देता हूं जो आपके काम को अच्छा बनाएगा, आर्थिक परेशानियों को दूर करेगा और मनचाहा परिणाम पाने में आपकी मदद करता हुआ नजर आएगा। आप सभी को क्या लेना है, एक घी का दिया लेना है, अपने घर के मंदिर में एक घी का दिया प्रज्वलित करना है और उसके अंदर एक लौंग डाल देना है। इसके बाद इस लौंग को यहाँ से निकाल करके आप अपने खाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर परिवार का कोई सदस्य बहुत ज़्यादा परेशान है, पैसों को लेकर के कर्ज के माध्यम से बहुत ज़्यादा अनस्टेबल है, तो उसे बोलिएगा कि ये लौंग अपने साथ में रखे, इससे उसका कर्ज दूर होते हुए नजर आएगा और परेशानियां दूर होते हुए नजर आएगी। ओवरऑल दिन बहुत अच्छा है, दिन की एनर्जी बहुत अच्छी है और इस अच्छे दिन को और अच्छे से इस्तेमाल करने के लिए ये उपाय आपकी मदद करते हुए नजर आएंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर से क्लिक करिएगा। कुछ भी पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।